नमस्ते। उम्मीद है आप सब लोग मुझे सुन पा रहे हैं और अच्छे से देख भी पा रहे हैं। अगर देख पा रहे हैं या सुन पा रहे हैं तो मुझे मैसेज कीजिएगा। एक मिनट में यहाँ पे ओपन कर लेता हूँ मेरे इसमें भी, मेरे लैपटॉप में, ताकि मैं आपके मैसेजेस पढ़ चुक पढ़ सकूँ। सो प्रियंका सहाय जी, बहुत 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 स्वागत है आपका। उसके साथ साथ यश श्रीवास्तव जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है। और और जबिन नुसा जी, आपका स्वागत है। और मोनिका जी, पूजा जी, आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम चर्चा करने वाले हैं directive principle of state policy पे, यानी इसको कहा जाता है, हिंदी में इसको कहा जाता है, जिसे हम कहते हैं राज्य के नीति निर्देशक तत्व। राज्य के नीति निर्देशक तत्व जो है, गुड इवनिंग काजल जी, इसमें आपको बिल्कुल टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं। शा, शायद मुझे नहीं पता ये राज्य के DPSP क्या होता है, ऐसा सोच रहे होंगे काफ़ी लोग। ऐसा सोचने वालों को भी बिल्कुल टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आज आप सब लोग जान के यहाँ से जाने वाले हैं कि राज्य के नीति निर्देशक तत्व क्या होते हैं, और जिन लोगों को पता है वो यहाँ से रिवाइज करके जाएंगे, और जो आपके डाउट है वो भी आप यहाँ से सॉल्व करके जाएंगे, यही मुझे उम्मीद है। ओके, सो अभी हम यहाँ पे इसको स्टडी करते हैं। सो, सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि DPSP, directive principle of state policy, directive principle of state policy, directive यानी डायरेक्शंस, इस पूरे वर्ड्स को आपको तोड़ते आना चाहिए। 26 नवंबर उन्नीस सौ उनपचास, 26 नवंबर 1949, यही वो दिन है। सॉरी, मेरे घर पे कोई आया है इसीलिए थोड़ा सा वो जो डॉग है वो शोर कर रहा है एक्चुअली। सो मैं आपको ये बता दूं कि 26 नवंबर 1949 यही वो डेट है जिस दिन हमारा जो Constitution था वो एडॉप्ट कर दिया गया था, एनैक्ट कर दिया गया था। और जैसे कि हमारे प्रिएम्बल में लिखा हुआ है, सॉरी सॉरी सॉरी, मुझे बस दो मिनट दीजिएगा, मैं उसे शांत करा देता हूँ। ओके ओके, सो हमारा जो प्रिएम्बल आप पढ़ते हैं उसमें जो आखिरी आप लाइन पढ़ते हैं कि 26 नवंबर 1949 do hereby adopt enact and give to ourself this Constitution, है ना। तो हमने खुद को Constitution दिया था, यानी 26 नवंबर यही वो डेट है। हमारा Constitution बनने को दो साल 11 महीने और 17 दिन या 18 दिन, कितने दिन लगे थे आपको? ये ये दो ऑप्शन है आपके पास, दो, दो साल ग्यारह महीने सत्रह दिन, दो साल ग्यारह महीने अठारह दिन। ये दो ऑप्शन में से सही ऑप्शन आपको बताना है हमारा Constitution बनाने में कितना टाइम लगा था। Constitution क्या होता है? Constitution एक कायदा है, अपने आप में एक पूरा लॉ है Constitution. सबसे बड़ा लॉ जो है वो Constitution है अगर देखा गया तो। उसके साथ साथ मैं आपको ये भी बता दूं कि ये जो लॉ है Constitution, इसी में काफ़ी सारी चीज़ें दी हुई है, जैसे कि यहाँ पे फंडामेंटल राइट्स है, फंडामेंटल ड्यूटीज़ है, directive principle of state policy है, ऐसी काफ़ी सारी चीज़ें यहाँ पे दी हुई हैं। ओके, सो इसी में फर्स्ट जो पार्ट था उसमें यूनियन एंड इट्स टेरिटरी दिया था, जिसमें हमारे देश का कितना हिस्सा है वो दिया हुआ है। दूसरे पार्ट में दिया हुआ है वो आपका जो सिटीजनशिप है वो। थर्ड पार्ट में दिया है आपका फंडामेंटल राइट्स, और थर्ड फोर्थ पार्ट में दिया है directive principle of state policy. फिर से एक बार तोड़ेंगे, डायरेक्टिव यानी डायरेक्शंस, दूसरा है पी यानी प्रिंसिपल, एस यानी स्टेट और पी यानी पॉलिसी। अगर हम देखते हैं directive principle of state policy, जिसको कहा जाता है राज्य के नीति निर्देशक तत्व, तो राज्य कायदा बनाता है। राज्य कौन है? मैं आपको डेफिनेशन ऑफ स्टेट में आपको पता है राज्य कौन है। आर्टिकल 12 जो था हमारा फंडामेंटल राइट, उसमें जो राज्य की व्याख्या दी हुई है, राज्य की डेफिनेशन दी है, स्टेट की डेफिनेशन दी है, वही डेफिनेशन सेम यहाँ पे दी हुई है आर्टिकल 30 जो आपका 36 है उसमें, जहाँ से आज हम स्टडी करने वाले आर्टिकल 36 में। सो आपको यहाँ पे सबसे पहले मैं ये बता दूँ कि ये जो डायरेक्टिव प्रिंसिपल है, ये हमारा जो राज्य बनाता है जो भी पॉलिसीज, उसको कुछ डायरेक्शंस दिए कि आपको पॉलिसी कौन-कौन से चीज़ों में बनाना चाहिए। डायरेक्शन लेस अगर कोई पॉलिसी बनाएगा तो उसको पता ही नहीं होगा कि पॉलिसी क्या बनाना है। सो यहाँ पे इस Constitution में लिखा है, Constitution में हर एक चीज़ लिखी हुई है हमारे, इतना बेहतरीन Constitution हमने लिखा हुआ है और ये लेंदिएस्ट Constitution माना जाता है, क्योंकि ये Constitution अगर देखा गया तो ये Constitution में जितनी चीज़ें हैं ये सभी नागरिकों को मिली है, उसके साथ साथ अलग-अलग विभिन्न भाषाएँ, विभिन्न जगह से अलग-अलग प्लेसेस, अलग-अलग लैंग्वेजेस बोलने वाले लोग हमारे देश में पाए जाते हैं और सभी को कुछ ना कुछ अधिकार, सभी को कुछ ना कुछ राइट्स इस Constitution में मिले हैं और हम लोगों के लिए राज्य पॉलिसी बनाता है। राज्य कौन है ये हम पहले ही आर्टिकल में रिवाइज करने वाले हैं। आज राज्य हम सबके लिए पॉलिसी बनाएगा और ये राज्य जो पॉलिसी बनाएगा वो किस प्रकार की पॉलिसी होनी चाहिए, वो नीति किस प्रकार की होनी चाहिए, यही चीजें पार्ट 4 में दी हुई है। पार्ट 4 जो कि directive principle of state policy है, उसका हम पहला आर्टिकल से लेके तो हम आखिरी जो आर्टिकल है 51 वहाँ तक जाने वाले हैं। तो अभी आपको मैं रिक्वेस्ट करूँगा कि आप लोग अपने पेन और अपनी जो कॉपी या फिर अपने जो पेजेस है उसको साथ में लेके बैठे और आप वहाँ नोट डाउन करते रहे। आप सबने जो आंसर दिए एकदम बराबर है। 2 साल 11 महीने और 18 दिन लगे थे हमारा संविधान बनने में। और जो आर्टिकल 36 से लेके आर्टिकल 51 तक है वो पूरे आर्टिकल में कुछ प्रिंसिपल्स दिए जिसको फॉलो करके राज्य अपनी पॉलिसीज बनाएगा। सो, कौन सी चीजों के ऊपर पॉलिसीज बनाना चाहिए हम नागरिकों के लिए, ये हम सब नागरिकों के लिए पॉलिसीज बनती है। सो, कौन सी ऐसी चीजें है? तो सबसे पहले आर्टिकल 36 जो है उसमें दिया हुआ है डेफिनेशन ऑफ स्टेट, राज्य की व्याख्या। तो राज्य में कौन कौन आता है ये पूरी व्याख्या उसमें दी हुई है। मैं आपको already directive principle of state policy में जो राज्य की व्याख्या है वो वापस नहीं बताऊँगा, क्योंकि ये व्याख्या, ये डेफिनेशन मैं आपको ऑलरेडी फंडामेंटल राइट्स में बता चुका हूँ। इसमें कौन-कौन आएगा तो सेंटर आएगा, स्टेट आएगा, लोकल बॉडीज आएगा, उसके साथ साथ पब्लिक सेक्टर जितनी कंपनीज है, फॉर एग्जांपल LIC, ONGC, उसके साथ साथ हमारे पार्लियामेंट के मेंबर्स, आपके घर वाले जो भी सेंट्रल गवर्नमेंट में काम करते हैं, आपके घर वाले जो स्टेट गवर्नमेंट में काम करते हैं, जो गवर्नमेंट में काम करते हैं, वो सभी लोग इसमें आते हैं, जिसको हम directive principle of state policy कहते हैं।
So directive principle of state policy में 36 जो है वो राज्य की व्याख्या बताता है, डेफिनेशन ऑफ स्टेट। अच्छे से याद रखिएगा। देखिए directive principle of state policy याद रखना इसीलिए डिफिकल्ट है क्योंकि इसमें बड़े बड़े स्टेटमेंट्स दिए हुए जो याद नहीं रहते, इसीलिए मैं आपको शॉर्ट में बताने वाला हूं और वो सब चीजें आपको लिखते हुए चलना है। तो article 36 definition of state, article 37 application किस किस के ऊपर अप्लाई होता है, पूरे देश के ऊपर अप्लाई होता है, इंक्लूडिंग जम्मू एंड कश्मीर के ऊपर भी ये अप्लीकेबल होगा। सो ये याद रखिएगा कि पूरे के पूरा जो देश है उसमें ये अप्लीकेबल होगा, इंक्लूडिंग जम्मू एंड कश्मीर। उसके साथ साथ आर्टिकल 38 बताता हूं मैं आपको क्या है। आर्टिकल 38, तो 36 है डेफिनेशन, 38 है एप्लीकेशन, 38 है, 37 है एप्लीकेशन, 38 है promotion of welfare and social order. So हम लोगों के लिए, हम लोगों के कल्याण के लिए देश जो राज्य है उसने कुछ पॉलिसीज बनाना चाहिए, ऐसा यहाँ पे लिखा हुआ है। उसके साथ साथ जो सोशल ऑर्डर है उसको यहाँ पे मेंटेन करना चाहिए। सोशल ऑर्डर जो भी हमारा बना है, हमारे पूरे सोसाइटी में एक जैसी चीजें और जो वल्नरेबल सेक्शन है उन सबको एक जैसे कुछ पॉलिसीज मिले, इसके लिए राज्य ने काम करना चाहिए। तो लोगों के कल्याण के लिए पॉलिसी बनाना चाहिए, ये प्रिंसिपल है जो कि आर्टिकल 38 में दिया है। दूसरी चीज जो आर्टिकल 38 में दी है वो है कि इक्वालिटी इन इनकम होनी चाहिए, यानी इनइक्वालिटी नहीं होनी चाहिए इनकम में, इक्वल इक्वालिटी दिखनी चाहिए, यानी जो काम मैं कर रहा हूं वही काम अगर कोई और कर रहा है तो देखिए इक्वालिटी एंड इनकम जो होगी वो सबको इक्वल इनकम यहाँ पे मिलेगी। उसके साथ साथ मैं आपको बता दूं कि फैसिलिटीज मिलेगी, आपको अपॉर्चुनिटीज मिलेगी, इक्वल अपॉर्चुनिटीज लोगों को मिलेगी, ये आर्टिकल 38 में दिया है। तो article 36 definition of state, article 37 application, article 38 promotion of welfare, social order, inequalities in income, status, facilities, opportunities, ये पूरी चीजें आर्टिकल 38 में दी है। तो आपको अगर किसी ने पूछा कि आप कल्याणकारी राज्य कैसे बनता है, राज्य ने अपने नागरिक जो उनके कल्याण के लिए कुछ पॉलिसी बनाना चाहिए, ये कैसे तय होता है, ये कैसे डिसाइड होता है, ये डिसाइड होता है बाय आर्टिकल 38। आर्टिकल 38 के द्वारा यहाँ पे पॉलिसीज बनाई जाएगी। आर्टिकल 39 अच्छे से याद रखिएगा, 39 सबसे बड़ा है, फिर आने वाले सब छोटे छोटे। 39 में मैं आपको पांच चीजें, छह चीजें बताने वाला हूं और ये छह चीजें आप अच्छे से याद रखते हुए चलेंगे। पहली चीज ये है कि adequate means of livelihood, livelihood जीने के लिए जो चीजों का आपको जरूरत पड़ती है वो सब चीजें राज्य ने आपको देनी चाहिए, ये राज्य की एक पॉलिसी होनी चाहिए, यही डायरेक्शन है, यही प्रिंसिपल्स है, यही हमारा आर्टिकल 39 में दिया हुआ है। तो जीने के लिए जितनी चीजें एडिक्वेट मीन्स ऑफ लाइवलीहुड। दूसरा है distribution of material resources. Okay, so, uh, distribution of, uh, जो मटेरियल रिसोर्सेस है वो सब में, uh, जितने भी रिसोर्सेस इस देश में वो सब में बराबर डिस्ट्रीब्यूट होने चाहिए, इक्वल डिस्ट्रीब्यूट होना चाहिए। ऐसा नहीं है कि किसी को कम मिल गया किसी को ज़्यादा मिल गया। फॉर एग्जांपल मेरे देश में कुछ रिसोर्सेस है जिससे मैं, uh, जो बड़े-बड़े लोग हैं उन्हीं को बांट रहा हूँ, जो हम जैसे लोग हैं उनको कुछ नहीं मिल रहा है, तो ऐसा कभी नहीं होगा, सबको एक जैसा मिलेगा, तो इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन होगा जो रिसोर्सेस है उनका। तीसरी बात है Concentration of wealth. Concentration of wealth नहीं होगा, इस तरह की पॉलिसी बननी चाहिए। कॉन्सेंट्रेशन ऑफ वेल्थ का मीनिंग होता है कि जो वेल्थ है, जो जितना भी हमारे देश में वेल्थ है वो सबकी सब एक ही जगह पे जा रही है। फॉर एग्जाम्पल पूरी की पूरी वेल्थ किसी रिच के पास जा रही है और जो, अ, पुअर मा-, माने जाते हैं सोसाइटी में उनको कुछ नहीं मिल रहा है, ऐसा नहीं होनी चाहिए आपकी पॉलिसी। सो पुअर को भी मिलेगा, रिच को भी मिलेगा, हर एक सेक्शन को, हर एक क्लासेस को बराबर से चीज़ें यहाँ पे प्रोवाइड होगी, ऐसा कहा गया है आर्टिकल 39 में। तीसरी बात कॉन्सेंट्रेशन ऑफ वेल्थ, अच्छे से याद रखिएगा। कॉन्सेंट्रेशन ऑफ वेल्थ का मीनिंग होता है जो भी हमारे देश की वेल्थ है उसको यहाँ पे बराबर कॉन्सेंट्रेट नहीं होना, एक ही जगह पे कॉन्सेंट्रेट नहीं होनी चाहिए वो वेल्थ, यही यहाँ पे कहा गया है। तीसरा, अ, तीसरी चीज़ यहाँ पे कही है। चौथी चीज़ ऐसा याद रखिएगा, equal pay for equal work. For example मैं, अ, अगर कोई वर्किंग हूँ, मैं अगर कोई काम कर रहा हूँ, फॉर एग्जाम्पल कोई ए नाम का पर्सन जो कि, अ, मेल है वो as an I A S officer काम कर रहा है और बी नाम के जो इंसान है वो फीमेल है, वो भी as an I A S officer काम कर रही है, तो ये फीमेल है तो इसको कम सैलरी मिलेगी, ऐसा नहीं है। इन दोनों को एक जैसी सैलरी मिलेगी, एक काम के लिए एक जैसी सैलरी। इसका मतलब ये नहीं कि जो आईएएस है और जो प्यून है इन दोनों को एक जैसी सैलरी मिलेगी, ऐसा नहीं होगा। So equal pay for equal work ये भी दिया हुआ है आर्टिकल 39 में। उसके साथ साथ मैं आपको ये बताता हूं कि आर्टिकल 39 में पांचवी जो चीज दी हुई है, फिफ्थ चीज, वो है कि, अ, health and strength of workers, women and children, है ना। तो जितने भी वुमेन आपके यहाँ काम कर रहे हैं, जो भी चिल्ड्रन काम करते हैं, उनके हेल्थ के लिए कुछ पॉलिसी राज्य ने बनानी चाहिए, स्टेट ने बनानी चाहिए, या फिर उनके स्ट्रेंथ के लिए, उनकी स्ट्रेंथ बढ़ाने के लिए, काम करने की क्षमता बढ़ाने के लिए पॉलिसी कुछ, अ, स्टेट ने बनानी चाहिए। उसके साथ साथ जो सिक्स्थ चीज़ है, जो छठवीं चीज़ है, वो ऑलरेडी नहीं थी हमारे Constitution में, वो बाद में ऐड की गई, जो है protection of children and youth against exploitation. So जो यूथ है और जो भी चिल्ड्रन है उनको प्रोटेक्शन मिलना चाहिए अगेंस्ट एक्सप्लॉयटेशन। जैसे कि देखिए नए नए एक्ट जो गवर्नमेंट होती है वो पास करते रहती है, जैसे कि एक्ट होगा कोई, फॉर एग्जांपल समझ जाइए कि एक्सप्लॉयटेशन से रिलेटेड कोई भी फैक्ट्रीज एक्ट और जो भी एक्ट है जिसमें जो बच्चे हैं उनको हजार्डस काम में, हजार्डस जो फैक्ट्रीज है उसमें काम करने से रोका गया है। ये सब चीज़ों के लिए जो एक्ट बनाए जाते हैं ये इसी दौरान, क्योंकि पॉलिसी ऐसी कहती है कि जो चिल्ड्रन और जो यूथ है उनके एक्सप्लॉयटेशन के अगेंस्ट आपने पॉलिसी बनानी चाहिए, उन पे जो अत्याचार हो रहा है उसको रोकना पड़ेगा, उनका जो शोषण हो रहा है उसको आपको रोकना पड़ेगा पॉलिसी बना के। ओके, सो, uh, आपको ये सब, सब चीज़ें मैं यहाँ पे बता देता हूँ। तो, आ, अभी मैं आर्टिकल 39, आप लोग अपने डाउट वहाँ पे लिखते हुए चलिए, आपके पूरे डाउट मैं क्लियर करने वाला हूँ एंड में। सो, यहाँ पे डाउट लिखते हुए चलिएगा। तो आर्टिकल जो, अ, 39 में जो सिक्स्थ पॉइंट मैंने बताया, protection of children and youth against exploitation, ये by forty second amendment act add किया गया है। So constitutional amendment act forty second जो कि ईयर है 1976 का, उसमें ऐड किया है। तो बिल्कुल यहाँ पे घबराने की आपको ज़रूरत नहीं है, मैं आपको शॉर्ट में और विथ अमेंडमेंट एक्ट बताने वाला हूँ। सो फिर से जो 36 है वो डेफिनेशन ऑफ स्टेट, 37 जो है वो एप्लीकेशन ऑफ DPSP, 38 जो है वो promotion of welfare, social order, inequalities in income, status, facilities and opportunities. 39 में छह चीजें मैंने आपको बताई है, छह चीजें, तो 39 की छह चीजें देखते हैं। एडिक्वेट मींस ऑफ लाइवलीहुड, दूसरा है डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ मटेरियल रिसोर्सेस, तीसरा है कॉन्सेंट्रेशन ऑफ वेल्थ, चौथा है equal pay for equal work, पांचवा है health and strength of workers, women and children, और सिक्स्थ है protection of children and youth against exploitation, which was added by forty second amendment act of year 1976। तो ये चीजें आपको अभी पता चल चुकी। अब मैं आपको आर्टिकल 39 ए बता रहा हूं। तो आर्टिकल 39 के सामने कुछ नहीं लगा। अगर 39 के सामने अगर ए लग गया तो ए लगने का मीनिंग क्या है? ए लगने का मीनिंग है कि अमेंडमेंट होके उसको डाला गया है। 39 ए जो है याद रखिएगा, ये by forty second amendment act of year 1976 हमारे Constitution में डाला गया था, जिसमें equal justice and free legal aid आता है। इक्वल जस्टिस सबको मिलेगा। इक्वल जस्टिस का मीनिंग है कि सभी को कोर्ट में अगर आप जाते हो, चाहे आप प्राइम मिनिस्टर हो, चाहे आप हम, हम जैसे कोई नॉर्मल नागरिक हो, कॉमन मासेस हो, फिर भी सबको एक जैसा यहाँ पे जो ये है न्याय वो मिलेगा, इक्वल जस्टिस मिलेगा और फ्री लीगल एड। अगर आपके पास केस लड़ने के लिए पैसे नहीं है तो खुद जो सरकार है, जो कोर्ट है वो पे करेगा, आपको लॉयर की फैसिलिटी भी दी जाएगी बाय फ्री लीगल एड। और फ्री लीगल एड जो ऐड किया है हमारे Constitution में वो बाय 39 का जो वो by forty second constitutional amendment act 1976 से ऐड किया है, जो जिसमें आता है 39 ए नाम का आर्टिकल इन DPSP. उसके बाद जो मैं बताने वाला हूँ वो है आर्टिकल 40। आर्टिकल 40 कहता है कि राज्य ने इस चीज़ के लिए काम करना चाहिए कि पंचायत राज, पंचायत जो है ये हर देश में आना चाहिए, थर्ड टीयर जिसको हम कहते हैं। सो विलेज पंचायत ये आर्टिकल 40 में आता है। उसके बाद आर्टिकल 41 में right to work, education and public assistance आता है, ठीक है। तो याद रखिएगा, आपको काम करने का अधिकार मिले ऐसे राज्य ने कुछ पॉलिसीज़ बनाना चाहिए, ऐसे कोई आ, उन्होंने कुछ आ, क्या कहते हैं उसे मुझे भी नहीं पता, ये हिंदी वर्ड्स एक्चुअली मुझे ज़्यादा नहीं पता, तो राज्य के नीति निर्देशक तत्व, तो यहाँ राज्य ने कुछ ऐसी चीज़ें यहाँ पे बनाना चाहिए जिससे लोगों को वर्क, एजुकेशन, पब्लिक असिस्टेंस मिले। पब्लिक असिस्टेंस यानी वही कि नहीं काम है तो भी कुछ उसको एक सपोर्ट मिले, ये सब चीज़ें यहाँ मिल सके। आर्टिकल 42 जो है वो condition of work and maternity relief के बारे में बात करता है। सो मैटरनिटी रिलीफ का एक जो एक्ट है वो यहाँ पे पास किया गया है, उसमें कुछ अमेंडमेंट भी किए गए हैं, तो आपको अभी जो लेटेस्ट वाले अमेंडमेंट है वो यहाँ पे पढ़ना है जो मैटरनिटी एक्ट वाले हैं। सो यहाँ पे मैं आपको बता दूं कि कंडीशन ऑफ वर्क जो है वो अच्छी होनी चाहिए, इसके लिए भी लॉ बनाने चाहिए हमारे स्टेट ने, और ये दिया हुआ है आर्टिकल 42 में। और अगर मैटरनिटी रिलीफ पूछा तो मैटरनिटी रिलीफ पे यूपीएससी क्वेश्चन पूछ चुकी है पिछले साल, मेरे ख्याल से पिछले या पिछले के पिछले साल पूछ चुकी है। सो याद रखिएगा मैटरनिटी रिलीफ ये आर्टिकल 42 है। आर्टिकल 43 है लिविंग वेजेस फॉर वर्कर्स, यानी वर्कर को इतना तो भी वेज मिलना चाहिए, इतना तो भी वेतन मिलना चाहिए जिससे वो जी सके। जीने के लिए आज क्या जरूरी है? सिर्फ फूड, क्लोथिंग और shelter, is it sufficient to live? No, it is not sufficient. Today we need a good education, we need some health policies, और हम उसको कह सकते हैं कि हमारे कुछ हेल्थ uh, की फैसिलिटीज़ मिले, उसके साथ साथ इंश्योरेंस मिले, ये सब चीज़ें आज जीने के लिए ज़रूरी है। और ये सब चीज़ें मिलेगी आपको कंपनी की तरफ से, ऐसा लॉ बनाएगा हमारा स्टेट, ऐसा कहता है आर्टिकल 43। तो लिविंग वेजेस दिया है आर्टिकल 43 में। आर्टिकल 43 के बाद आर्टिकल 43 ए, याद रखिएगा आर्टिकल 43 ए। आर्टिकल 43 ए में दिया है कि participation of workers. Participation of workers जो है ये by forty second constitutional amendment act of year 1976 add किया गया है। सो 43 ए पार्टिसिपेशन ऑफ वर्कर, यानी वर्कर का कहाँ पे पार्टिसिपेशन रहेगा, जो हमारे वर्कर्स है वो कहाँ पार्टिसिपेट करेंगे, तो in management of industries. Industry का मैनेजमेंट पूरी तरह सिर्फ और सिर्फ ओनर नहीं देखेगा, तो वर्कर्स भी देखेंगे। क्योंकि कैसे देखेंगे, तो यूनियन बना के, यूनियन बना के वो भी सोचेंगे कि कंपनी के क्या डिसीजन होने चाहिए, उस फैक्ट्री के, इंडस्ट्री के क्या डिसीजन होना चाहिए। सो, ये सब चीज़ें जो दी हुई है ये आर्टिकल 43 ए में दी हुई है, जो कि ऐड किया गया था by forty second amendment act of year 1976। उसके बाद 43 बी बता रहा हूँ। 43 बी जो है वो प्रमोशन ऑफ कोऑपरेटिव सोसाइटीज, हमारे देश में कोऑपरेटिव सोसाइटीज बनाई जाती है, इसके लिए लॉ बनाएगा और वो बनाएगा जो भी स्टेट है वो स्टेट में कौन कौन आते हैं आपको पता है, तो ये ऐड किया गया है। अच्छे से याद रखिएगा, 43 B was added by ninety seventh amendment act of year 2011. So by 2011 97th Amendment Act, the promotion of cooperative society, that is Article 43B, was added in our Indian Constitution, and it is very good thing कि uh, हमारे यहाँ पे कोऑपरेटिव सोसाइटीज बनाने का यहाँ चांस दिया जा रहा है, मौका दिया जा रहा है लोगों को। आर्टिकल 44 जो है ये यूनिफॉर्म सिविल कोड के बारे में बात करता है। Uniform civil code that is UCC, अच्छे से याद रखिएगा। यूनिफॉर्म सिविल कोड का मीनिंग है कि पूरे देश के लिए एक ही कायदा। ये बहुत बार न्यूज में रहती है ये चीज, इसीलिए इसको अच्छे से याद रखिएगा। पूरे देश के लिए एक ही कायदा जिसको यूनिफॉर्म सिविल कोड कहा जाता है, और ये जो यूनिफॉर्म सिविल कोड है ये आर्टिकल 44 में दिया हुआ है। उसके बाद आर्टिकल 45, आर्टिकल 45 जो है वो है early childhood and education below six years, ये दिया है। यानी देखिए आपका जो एजुकेशन है वो फ्री एंड कंपलसरी तो है, जैसे कि आप देखते हो कि primary education free and compulsory है जो आगे के लोग हैं उनके लिए, यानी सिक्स टू फोर्टीन ईयर्स के लिए तो फ्री है, बट सिक्स के नीचे वालों को भी अर्ली एजुकेशन दिया जाएगा, ऐसा आर्टिकल 45 कहता है। और इसमें कुछ चीज़ ऐड की गई थी by eighty second, uh, eighty six amendment act of year 2002 से। ओके, सो ये सब चीज़ें आपको याद रखनी है आर्टिकल 45। उसके बाद आर्टिकल 46 के बारे में बता रहा हूँ फिर से एक बार, article 45 early childhood and education below six years. आखिरी में मैं ये पूरे एक साथ पढ़ने वाला हूँ, लिस्ट की लिस्ट, और एकदम शॉर्ट में पढ़ने वाला हूँ, तो तब आप पूरा लिख लीजिएगा, नहीं भी लिखा हो तो, और ये सब चीज़ें मैं आपको बताने वाला हूँ। उसके बाद मैं आपको ये बता देता हूँ कि आर्टिकल 46 जो है वो educational and economic interest of S Cs, S Ts and other weaker sections के लिए है। सो अदर वीकर सेक्शन या एस सीज, एस टीज जो लोग हैं उन सभी को बाय आर्टिकल 47 कुछ एक्ट बनेंगे और ये एक्ट के थ्रू क्या होगा, तो ये एक्ट के थ्रू आपको यहाँ पे एजुकेशन की फैसिलिटीज़ प्रोवाइड किए जाएँगे, कुछ रिजर्वेशंस जैसी कुछ फैसिलिटीज़ आपको प्रोवाइड की जाएगी, कुछ कंसेशंस प्रोवाइड किए जाएँगे, ऐसी कुछ पॉलिसीज बनाई जाएगी। ये आर्टिकल 46 में दिया है। आर्टिकल 47 जो है ये कहता है लेवल ऑफ न्यूट्रिशन, अच्छे से याद रखिएगा। तो लेवल ऑफ न्यूट्रिशन अच्छा रखना है, स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग अच्छा रखना है एंड पब्लिक हेल्थ को हमेशा बढ़ाते रहना है, अच्छा करते जाना है, ये कहता है आर्टिकल 46। सो इसके लिए भी पॉलिसी बनेगी आपका लेवल ऑफ न्यूट्रिशन। देखिए देश में न्यूट्रिशन की लोगों को अगर देखोगे तो अवेयरनेस नहीं है, जिसके कारण बहुत ज़्यादा डिफिशियंसी होती है हम लोगों के अंदर विटामिन की, कैल्शियम की। सो आप लोग अपना डाइट बनाइए। देखिए डाइट बनाना कोई बड़ी बात नहीं है, ज़रूरी नहीं है कि आप नॉनवेज खा के या सिर्फ वेज खा के या फिर आ, कुछ भी अलग-अलग चीज़ें जो महंगी होती है वही खा के अपना डाइट अच्छा रख सकते हैं। काफ़ी सारी सस्ती चीज़ें देखिए, कौन से न्यूट्री न्यूट्रिशन कौन से चीज़ से क्या मिलता है आपको, कौन सा विटामिन मिलता है, ये सब करके आप खुद का भी यहाँ पे एक लेवल ऑफ न्यूट्रिशन बना सकते हैं और आप हेल्दी लाइफ जी सकते हैं। सो लेवल ऑफ न्यूट्रिशन के लिए राज्य भी कायदा बनाएगा, राज्य भी पॉलिसी बनाएगा, ऐसा कहा जाता है by article 47। Standard of living सबकी अच्छी होगी इस देश में और यहाँ पे पब्लिक हेल्थ जो है इसको इंप्रूव किया जाएगा, जरूर किया जाएगा, क्योंकि आर्टिकल 47 जिसमें directive principle of state policy दी है ये खुद ऐसा कहता है राज्य को करने के लिए। सो ये चीजें एनफोर्सेबल नहीं है, राज्य अगर नहीं करना चाहे तो चलता है, नहीं भी किया तो ऐसा कोई बंधन नहीं है राज्य पे। आर्टिकल 48 कहता है एग्रीकल्चर एंड एनिमल हस्बेंडरी, है ना, तो एग्रीकल्चर के लिए और एनिमल हस्बेंडरी के लिए आर्टिकल 48 दिया हुआ है। सो अच्छे से याद रखिएगा, एग्रीकल्चर एंड एनिमल हस्बेंडरी में सब चीजें आ जाती है आर्टिकल 48 में, जिसमें आप ये भी कह सकते हैं कि जो स्लॉटर और ये सब है वो भी यहाँ पे ही कवर किया जाता है। सो ये आर्टिकल 48 है, एग्रीकल्चर में कुछ नई चीज़ें यूज़ करना या जो भी चीज़ें ये पूरा यहाँ पे कवर किया जाएगा, यानी नई टेक्नोलॉजीज यूज़ करना, उसके लिए राज्य कुछ प्रोवाइड करेगा आपको, कुछ पॉलिसीज़ बना के देगा। एनिमल हस्बेंड्री के लिए, पशुपालन के लिए जो पॉलिसीज़ बना के देगा वो भी आर्टिकल 48 में कवर होता है। उसके बाद आर्टिकल 48 ए है जो कि फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट एक्ट से ऐड किया गया ऑफ ईयर 1976, और ये जो है ये है एनवायरनमेंट, फॉरेस्ट और वाइल्ड लाइफ को लेके।
एनवायरनमेंट हो गया, फॉरेस्ट हो गया, वाइल्ड लाइफ हो गया, इसको प्रोटेक्ट किया जाएगा, इसके लिए राज्य कुछ ना कुछ पॉलिसीज बनाते रहेगा। ऐसी चीज़ें आर्टिकल 48 ए में कही गई है। ए है इसका मतलब ऐड किया गया है by forty second amendment act of year 1976। उसके बाद 49, आर्टिकल 49 ऐसा कहता है कि राज्य ने कुछ पॉलिसीज बनानी चाहिए मॉन्यूमेंट्स के लिए, प्लेसेस के लिए एंड ऑब्जेक्ट्स जो नेशनल इंपॉर्टेंस रखते हैं उनके लिए। मॉन्यूमेंट्स को खराब नहीं करना है, उसके लिए राज्य कुछ ना कुछ बनाएगा। और राज्य ऐसे एक्ट बना चुका है जो हमारे मॉन्यूमेंट्स है, जो हिस्टोरिकल बिल्डिंग्स है, ताजमहल है, कुतुब मीनार है, देश में कितनी बड़ी हिस्ट्री है, हमारा इतिहास कितना बड़ा है देखा गया तो बहुत ही महत्व रखता है हमारा इतिहास। सो तो ये इतिहास की है, जो मॉन्यूमेंट्स है, इन सबको यहाँ पे प्रोटेक्ट किया जाएगा, इसके लिए राज्य जो है ये कायदा बनाएगा, ऐसा कहा गया है आर्टिकल 49 में। और object of natural national interest जो हमारे राज्य को, हमारे देश के लिए महत्व रखते हैं, उन सब के लिए यहाँ पे कुछ ना कुछ लॉ बनते रहेंगे, कुछ ना कुछ पॉलिसी बनते रहेगी। उसके बाद मैं आपको बता दूं कि आर्टिकल 50 जो है, है ना, तो आर्टिकल 50 यहाँ पे एक और ऐड किया गया था, सॉरी आर्टिकल 50 यहाँ पे लिखा गया था। आर्टिकल 50 जो है ये मैं आपको ये बता देता हूँ कि article 50 separation of judiciary from executive होता है। So separation of judiciary from executive यानी जो जुडिशियरी है, हमारे देश में तीन लोग काम करते हैं, एक है जुडिशियरी, एक है एग्जीक्यूटिव और एक है लेजिस्लेटिव। लेजिस्लेटिव जो होता है ये लॉ बनाता है, जो एग्जीक्यूटिव होते हैं वो लॉ को एग्जीक्यूट करते हैं, और जो जुडिशियरी होता है वो लॉ से लॉ का प्रोटेक्शन करते हैं, हम लोगों को प्रोटेक्ट करते हैं, हम लोगों को न्याय देते हैं। ऐसे तीन चीज़ें। एग्जीक्यूटिव जो है ये कायदे जो बने हैं उसके ऊपर काम करते रहेगा, उसके लिए काम करते रहेगा, उनको एग्जीक्यूट करेगा। सो एग्जीक्यूटिव जो है और जुडिशियरी जो है इनको अलग रखना होगा, ये कहा गया है। ब्रिटिश के टाइम पे एक टाइम था जब दोनों एक हुआ करते थे, कलेक्टर के पास इवन ये भी पावर थी कि वो जजेस का भी काम कर सकता था, तो ये अलग करना है, ये कहा गया आर्टिकल 50 में। इसके लिए आपको पॉलिसी बनाना है और हम लोगों ने ऐसा किया हुआ है। उसके बाद हम देखते हैं कि आर्टिकल 51, आर्टिकल 51 जो है ये इंटरनेशनल पीस की बात करता है। बहुत अच्छी बात है पीस, ये मेरे जैसे कि हम सब चाहते हैं नो वॉर ओनली पीस, हम सब इस देश में शांति चाहते हैं, हम सब इस पूरे विश्व में शांति चाहते हैं, हम ये नहीं चाहते कि दो देश आपस में लड़े झगड़े, और ये जो पीस है ये पीस बनाने का पॉलिसी बनाएगा राज्य, ऐसा कहा गया है आर्टिकल 51 में जो है इंटरनेशनल पीस। सो आर्टिकल 51 जो है ये आखिरी आर्टिकल बनता है आपके directive principle of state policy का। इंटरनेशनल पीस और ये सब। अभी आपके जो क्वेश्चन है वो आप साइड में लिखते चलेंगे, जो भी डाउट आपको क्लियर करना है वो। तो एक बार मैं पूरा पार्ट फोर पढ़ लेता हूँ। पार्ट फोर जो है उसमें DPSP दिया है, directive principle of state policy दिया है। Directive principle of state policy जो है इसमें जो आर्टिकल कवर किए, अब अच्छे से सुनिएगा, फुल कॉन्सेंट्रेशन से सुनिएगा, आपकी पूरी नज़रें मेरे तरफ होनी चाहिए और आपके कान सिर्फ मेरे तरफ होने चाहिए और एक हाथ में आपका पेन है और एक जगह आपकी बुक रखी हुई है, इस पे आप लोग इंपॉर्टेंट पॉइंट्स लिखते हुए अभी चलेंगे। यही आपसे मेरी रिक्वेस्ट है। अभी हम, मैं जो बोलने वाला हूँ उसे अच्छे से सुनिएगा। आर्टिकल 36 से लेके आर्टिकल 51 तक DPSP दिए हैं जो कि पार्ट 4 कवर करता है। Directive principle of state policy ये उसका फुल फॉर्म है। Article 36 is a definition of state. Article 37 is application of directive principle of state policy. Article 38 is promotion of welfare, social order, inequalities in income, status, facilities and opportunities. फिर से एक बार पढ़ूंगा 38. 38 that is welfare, social order, welfare यानी कल्याण, social order, inequalities in income, उस, ओके, उसके बाद स्टेटस, फैसिलिटीज एंड अपॉर्चुनिटीज, इतनी चीजें। ओके, सो ये बहुत शॉर्ट में बता रहा हूँ, एम लक्ष्मीकांत में जो दिए हैं या फिर Constitution में बड़े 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 सेंटेंस दिए, तो शॉर्ट में। तीसरा, तीन हो गए, उसके बाद चौथा that is article 39। Article 39 सबसे बड़ा आर्टिकल है इस पूरे पार्ट का। आर्टिकल 39 में छह चीजें दी हुई है। पहली चीज that is adequate means of livelihood, okay, जीने के लिए, लाइवलीहुड के लिए जो चीजें लगती है वो एडिक्वेट मीन्स ऑफ लाइवलीहुड। दूसरी चीज दी है डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ मटेरियल रिसोर्सेस। तीसरी चीज दी हुई है कॉन्सेंट्रेशन ऑफ वेल्थ। चौथी चीज दी है equal pay for equal work. पांचवी चीज दी हुई है health and strength of workers, women and children. छठवीं चीज दी हुई है, सिक्स्थ चीज वो ये है कि protection of children and youth against exploitation. ये छह चीजें आर्टिकल 39। आर्टिकल 39 ए forty second amendment act 1976 से ऐड किया गया है। इसमें equal justice and free legal aid दिया हुआ है। आर्टिकल 40 में विलेज पंचायत दिया हुआ है। आर्टिकल 41 में right to work, education and public assistance दिया हुआ है। आर्टिकल 43 में लिविंग वेज फॉर वर्कर्स दिया हुआ है। आर्टिकल 40, 43 ए में ए आया है, इसलिए फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट एक्ट 1976 से ऐड किया गया है। पार्टिसिपेशन ऑफ वर्कर्स दिया हुआ है आर्टिकल 43 ए में। आर्टिकल 43 बी जो कि ninety seventh amendment act of year 2011 से ऐड किया गया है, उसमें प्रमोशन ऑफ कोऑपरेटिव सोसाइटीज दिया हुआ है आर्टिकल थर्टीन फोर्टी थ्री बी। Okay, आर्टिकल 44 में यूनिफॉर्म सिविल कोड दिया हुआ है। आर्टिकल 45 में early childhood and education below 6 years दिया हुआ है। क्या मैंने 42 मिस किया? Okay, yes, I missed article 42। Article 42 में condition of work and maternity relief दिया हुआ है। Okay, article 42 that is condition of work and maternity relief. 43 living wage for workers, 43A participation of workers, 43B promotion of cooperative societies, Article 44 that is Uniform Civil Code UCC, Article 45 early childhood and education below 6 years, Article 46 educational and economic interest of SCs, STs and other weaker sections, Article 47 level of nutrition, standard of living and improve public health, Article 48 agriculture and animal husbandry, Article 48A added by article, uh, uh, added by Constitutional Amendment Act of year 1976, that is 42nd Constitutional Amendment Act, 48A Environment, Forest and Wildlife. Article 49 Monuments, Places and Objects of National Interest. Article 50, और ये जो 49 है इसके लिए जो एक्ट बनाया है वो 1956 में ही बना दिया था, ये, अ, डिक्लेरेशन ऑफ पार्लियामेंट ये ऐड किया था, तो, अ, पार्लियामेंट इसके लिए एक्ट बना सकता है, ये ऐड किया था उसमें 49 में, तो ये एक्ट बन चुके हैं। तो एक्ट कब का है आपको देख के रखना है और ये एक्ट आपको लिखना है कमेंट सेक्शन में। अभी ये अभी मत लिखे चैट में, जब आप सर्च करोगे तो इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में लिखेगा ये एक्ट कौन सा है जिससे मॉन्यूमेंट्स, प्लेसेस एंड ऑब्जेक्ट्स जो है ऑफ नेशनल इंटरेस्ट कवर किए जाते हैं। Article 50 separation of judiciary from executive, Article 51 that is international peace. This is all about directive principle of state policy. Okay, so आपको ये सब अभी चीजें पता चल चुकी है, पार्ट 4 पता चल चुका है। अभी आपके जो भी डाउट्स है वो साइड में लिखते चलिएगा, मैं ये डाउट सॉल्व करता हूँ। सो, uh, ओके, सो पहला जो डाउट है, uh, वो डाउट है कि आर्टिकल 37 कोर्ट से एनफोर्सेबल है क्या? आर्टिकल 37 यस एनफोर्सेबल, ये एनफोर्सेबल नहीं है। DPSP जो it is not enforceable by any court of law. कोई भी कोर्ट इसके लिए कोर्ट, अ, यानी, अ, ये आप कोर्ट में नहीं जा सकते हैं जब, अ, कोई राज्य इसके लिए कोई, अ, प्रिंस, ये पॉलिसी नहीं बनाता है, तो कोई भी कोर्ट में नहीं जा सकता। तो it is, ये जो है ये enforceable by court of law नहीं है। तो ये सब चीज़ें आपको याद रखना है। आर्टिकल 37 ये हो गया फर्स्ट। उसके बाद है कि 37 एंड 38 एक बार फिर से बताइए, तो यश जी शायद आपको अभी जो मैंने बताया तो आपको अभी, अ, पता चल चुका है, या फिर आप अगर बोलोगे तो मैं फिर से रिपीट कर सकता हूँ। अ, उसके साथ साथ, अ, Anita Pawar sir please daily one time fix for online class और class super sir. Okay, so हम इसके लिए टाइम फिक्स करते हैं, पाँच बजे ही होगा, जब भी होगा पाँच बजे होगा। जब टाइम बदल जाएगा तो मैं आपको बताऊंगा। अब जब तक आपका क्वारंटीन पीरियड चल रहा है तब तक ये पाँच बजे ही होगा, और पाँच बजे के बाद फिर हम आगे इसको जब भी टाइम रहेगा तो वो हम फिक्स कर लेंगे एक टाइम। हो सकता है रात को आए हम दस बजे, ग्यारह बजे आए, कभी कभी ऐसा भी हो सकता है। सो इस चीज़ के लिए आपको बता दूं कि टेलीग्राम चैनल मेरा ज्वाइन करो, उसमें मैं लाइव Session के बारे में लिखते रहता हूँ। इंस्टाग्राम पे मुझे फॉलो करके मुझे मेरी जो स्टोरी है उसको अगर आप देखोगे तो स्टोरी में आपको दिखेगा मेरा लाइव Session कब आता है, या फिर फेसबुक पे जो मेरे पेजेस है उस पर, या फिर मेरे खुद के अकाउंट में आपको ये दिखते रहेगा ये सब लाइव Session के बारे में इंफॉर्मेशन और ये क्लासेस के बारे में। हम्म, उसके बाद सर प्लीज़ रमेश सिंह की वीडियो बनाइए, तो रमेश सिंह भी हम बना लेंगे, मामोनी मंडोल जी। उसके साथ साथ आर्टिकल 42 रिपीट वो हो चुका हो, वो कर लिया प्रियंका सहाय जी मैंने। Alvisha Patwardhan ji condition of work है, okay yes you are right. What is maternity relief? Maternity relief क्या होता है मैं आपको देता हूँ। मैटरनिटी रिलीफ यानी जब प्रेगनेंसी का टाइम होता है वो टाइम, या उसके पहले, या प्रेगनेंसी जब डिलीवरी होती है उसके बाद का कुछ टाइम, इसमें आपको रिलीफ दिया जाता है। तो कितने दिन का रिलीफ है ये आपको पढ़ना है मैटरनिटी रिलीफ एक्ट में, और उसमें आपको वेजेस मिलते हैं, है ना। तो हम लोगों को ये याद रखना है कि जो विमेन होगी जब वो वर्क करती है तो वो उस, उस टाइम पे छुट्टी पे होगी ऐसा नहीं है, उसको घर पे इस ये जो रिलीफ का टाइम है इसमें उसको जितनी सैलरी उसकी है उतनी उसको मिलती रहेगी रेगुलरली, उनको ऑफिस जाने की ज़रूरत नहीं होगी। तो ये एक होगा प्रेगनेंसी टाइम के वक्त का। सो ये हो गया आपका डाउट क्लियर। उसके बाद मैटरनिटी में समझ गया। Alvisha Patwardhan ji question, sir can you please explain examples of cases like Golaknath, Minerva Mill case, Kesavananda Bharati in relation to fundamental. Yes yes, मैं ये भी कर दूंगा। तो केसेस पे अपन शेड्यूल एक ले लेंगे, डायरेक्ट केसेस का एक अलग सा हम लाइव Session रख लेंगे, उसमें हम डिसाइड डिस्कस कर लेंगे। आ, उसके साथ साथ आ, यश जी, जैबुन्निसा जी, पूजा जी, मोनिका जी, आ, प्रियंका सहाय जी, काजल वंजारी जी, काजल कटोली जी, उसके साथ साथ तनय जी, अलविशा पटवर्धन जी और सुनील कला से सुनील जी, पायल इंगोले जी, अनुराग चकोले जी, प्रिया इंगोले, प्रशीष बेलखेड़े जी, करण सिंह जी, उनके साथ साथ चयल जी, Umashankar ji, Mustadiq Rahman ji, sir big fan of yours, okay thank you so much Muskan Mustadiq Rahman, तो बहुत अच्छा आपने कमेंट किया है। ओके, उमाशंकर जी, अनीता पवार जी, उसके साथ साथ मेमोनी मंडल जी और स्वाति बिसेन जी एंड आपका बहुत बहुत स्वागत है, आप यहाँ पे आए। और मैं आपका अभी सवाल देखता हूँ और क्या है। स्वाति बिसेन जी पूछती है sir why DPSP are non justiciable in nature. हाँ, तो इसका मैं आपको एक्सप्लेनेशन देता हूँ कि इनको नॉन जस्टिशिएबल क्यों रखा गया, क्यों ऐसा नहीं किया गया है कि अगर राज्य ये चीज़ें नहीं सुनते हैं सो ऐसा क्यों कि राज्य के ऊपर आप कोर्ट में नहीं जा सकते, ये क्यों लिखा है? तो देखिए, जब हमको आज़ादी मिली थी एट that time ये Constitution जब लिखा गया था, सो हमारे पास इतने एडिक्वेट फंड नहीं थे, हमारी फाइनेंशियल कंडीशन इतनी स्ट्रांग नहीं थी हम एज अ कंट्री की कि हम ये सब चीज़ें एक साथ लोगों को दे सके। सो अगर हम वहाँ पे ये लिख देते कि भाई ये एनफोर्सेबल है या नॉन या, या जस्टिशिएबल है, सो ऐसा हो सकता था कि लोग कोर्ट में गए रहते कि जबकि पास, जबकि राज्य के पास तो इतना पैसा ही नहीं था कि ये सब प्रोवाइड कर सके। इसीलिए उस टाइम पे ये लिखा गया था कि they are non justiciable. ये सिर्फ आपको एक डायरेक्शन देती है कि आपने इसमें काम करना चाहिए, जब भी आपके पास फंड आएगा सो आप इस पे काम करते रहिए, इसीलिए इसको नॉन जस्टिशिएबल बनाया गया है। सो स्वाति बिसेन जी, शायद आपका ये जो डाउट है ये अभी क्लियर हो चुका है। Pooja ji, sir please discuss relation between DPSP and fundamental right. Okay okay, I will discuss it. Prelims के लिए प्रियंका जी टिप्स, ओके मैं प्रीलिम्स के लिए भी टिप दूंगा। सो पहले हम DPSP और जो हमारे फंडामेंटल राइट्स है उसके बारे में हम थोड़ा सा रिलेशन पे चर्चा कर लेंगे। सो यहाँ पे आ, इन दोनों का रिलेशन अगर बताना है सो <clears throat> मैं आपको ये बता देता हूँ कि सबसे पहले जस्टिशिएबिलिटी। <clears throat> जस्टिशिएबिलिटी कैसी होती है? तो fundamental rights are justiciable whereas whereas DPSP are non justiciable in nature. Okay, so इन दोनों में का रिलेशन ऐसा है कि ये नॉन जस्टिशिएबल तो है, बट कॉन्फ्लिक्ट में कैसा होता है कि कॉन्फ्लिक्ट में ये केसेस जो है ये आपको पहले स्टडी करना पड़ेगा, जितने भी केसेस है गोलकनाथ और ये सब केसेस, और उसके बाद मैं आपको ये बता देता हूँ कि जो हमारे आरटी, जैसे कि आपका फंडामेंटल राइट है उसको अगर वायलेट कर रहा है तो उसका वैलिडिटी जो हमारे कोर्ट है वो चेक कर सकते हैं DPSP के थ्रू। यानी DPSP देने के लिए अगर राइट वायलेट किया गया है आपका कोई, तो कोर्ट कभी-कभी इस चीज़ को कंसीडर कर सकता है। सो ये चीज़ में थोड़ा सा इनमें रिलेशन बन जाता है, कभी ना कभी वैलिडिटी चेक करने के लिए DPSP की ज़रूरत पड़ती है कि वो लॉ वायलेट कर रहा है अगर फंडामेंटल राइट को, बट वो DPSP के कारण दिया हुआ है तो कोर्ट कभी-कभी उसको वैलिड बता सकता है। सो ये थोड़ा सा इनमें रिलेशन बनता है, और जो डिटेल में रिलेशन है ये तो हम मैं आपको स्टडी करेंगे। सो हम इसको कल स्टार्टिंग में ही स्टडी कर लेंगे जो रिलेशन है उसको। सो ये सब चीज़ें यहाँ पे रहेगी। और, और इसमें क्या रहेगा और, और आप पूछिए आपके सवाल। DPSP is may not be check in court, check नहीं किए जाते। देखिए कोर्ट ये नॉन जस्टिशिएबल है तो कोर्ट इसको चेक नहीं करेगा, बट अगर फॉर एग्जांपल देखिए DPSP को ये ऐसा कह रहा है कि आ, आप लोगों ने ये ये चीज पे लॉ बनाना चाहिए, पॉलिसी बनाना चाहिए, उसके अकॉर्डिंग स्टेट ने पॉलिसी बना दी, वो पॉलिसी कहीं ना कहीं ज्यादा चीज में नहीं बट थोड़ी सी आपके फंडामेंटल राइट को वॉयलेट कर रही है, तो ये जस्टिफिकेशन हो सकता है कि DPSP के लिए वो पॉलिसी बनाई गई, तो ये वैलिडिटी चेक कर सकते हैं एक तरह से DPSP का उपयोग करके। और कभी-कभी अगर ज़्यादा असर नहीं पड़ रहा है फंडामेंटल राइट पे, थोड़ा सा ही पड़ रहा है, तो कोर्ट वैलिड बता दे सकता है उस लॉ को, ये हो सकता है। ओके, तो इसके लिए ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इन दोनों का रिलेशन इस तरह से बना हुआ है, DPSP का और फंडामेंटल राइट्स का, दोनों एक दूसरे पर कहीं ना कहीं डिपेंड है। देखिए फंडामेंटल राइट और DPSP दोनों को साथ में लेके काम करना पड़ता है, बट कभी-कभी ऐसा होता है कि काम नहीं हो पाता है, दोनों अलग-अलग डायरेक्शन में चलते हैं, तो स्टेट कुछ भी कर सकता है। तो ये चीज़ें यहाँ पे कंसिडर की जा सकती है। ओके, और कोई आ, सवाल आपके आपके सवाल प्रीलिम्स के लिए? अभी ये टिप होगी आपकी कि ज़्यादा से ज़्यादा आप एमसीक्यू सॉल्व करते रहिए, जितना हो सकता है उतने एमसीक्यू सॉल्व कीजिए। और दूसरी मेरी बात ये होगी कि जब तक प्रीलिम्स की, अभी देखिए प्रीलिम्स की अभी पोस्टपोन हुई है नहीं हुई है ये अभी कंफर्म नहीं पता है हमको, जब भी कंफर्म होगा तब बात अलग है। अभी तो आप कंसिडर करके चलिए कि जो डेट है वही है और उसी हिसाब से आप एमसीक्यू सॉल्व करते रहिए। डेली आप एक एक मॉक टेस्ट देते रहिए, हंड्रेड क्वेश्चन सॉल्व करते रहिए। ऑनलाइन आपको बहुत सारे ढेर सारे क्वेश्चन मिल जाते हैं, ढेर सारी टेस्ट सीरीजेस मिल जाती है फ्री में। सो ये सब का आप फ़ायदा उठा सकते हैं और आप ये सॉल्व कर सकते हैं। तो ये बिल्कुल आपको डरने की ज़रूरत नहीं है। Article sir please discuss about article 45 and article 29 21 A. Okay so Shivam ji ये भी मैं करता हूँ। सो ये पहली चीज़ होगी। दूसरी चीज़, करंट अफेयर जितना अभी आपने पढ़ा उसको अच्छे से रिवाइज कर लीजिए और अभी रिवीजन के लिए जो लिमिटेड रिसोर्सेस है उनका इस्तेमाल कीजिए। लिमिटेड रिसोर्सेस क्या है ये मैं आपको बताऊंगा। सो इसके लिए भी मुझे अलग सा लाइव Session लेना पड़ेगा शायद आपका। सो एक लाइव Session हम जनरल लेंगे, जनरल लाइव Session जिसमें सिर्फ हम यही सब चीज़ें डिस्कस करेंगे, पढ़ाई की नहीं बल्कि पढ़ाई कैसे करनी है, किस तरह से शेड्यूल होना चाहिए, इसके हम डिस्कशन लेंगे। तो ऐसा एक हम जनरल सा लाइव Session ले लेंगे, उसमें आपके ये सब डाउट्स मैं ये भी क्लियर कर दूंगा। शिवम जी पूछते हैं कि sir please discuss about article 45 and article 21 A. Okay, 21 A और 45 आप डिस्कस कराना चाहते हैं। ओके, सो आर्टिकल 45 जो है ये अर्ली चाइल्डहुड और एजुकेशन बिलो सिक्स इयर्स देता है आर्टिकल 45, जबकि आर्टिकल 21 ए सिक्स टू फोर्टीन ईयर्स के जो चिल्ड्रन हैं उनको फ्री एंड कंपलसरी एजुकेशन देता है। जो आर्टिकल 41 ए है, ट्वेंटी वन ए है, ये एटी सिक्स अमेंडमेंट एक्ट नाइनटीन टू थाउजेंड टू से ऐड किया गया था। और जबकि मैं आपको अभी देखिए एक और चीज़ बताता हूँ आर्टिकल 45 के बारे में। जो आर्टिकल 45 है उसमें यह लिखा हुआ है कि स्टेट को ऐसी कुछ पॉलिसीज बनाना चाहिए जिसमें अर्ली एजुकेशन भी मिले, यानी छः साल के नीचे के बच्चों को, उनको भी एजुकेशन दिया जाता है, उनका भी डेवलपमेंट जरूरी है। जरूरी नहीं है बच्चा पैदा हो गया उसके हाथ में एक मोबाइल दे दिया, व्हाट्सएप मोबाइल दे दिया, पबजी जैसे गेम दे दिए या गेम्स दे दिए और वो वो खेलते बैठ रहा है, गलत है। आपको उसको एजुकेट करना चाहिए हर बार। तो early childhood care, early childhood education को तो मेरा बहुत ज़्यादा सपोर्ट है। मैं तो चाहता हूँ कि बच्चे बचपन से ही चीज़ों का नॉलेज गेन करते रहे। इसका मतलब ये नहीं कि वो पढ़े लिखे, खेले कूदे नहीं, खेले कूदे भी और ये भी काम करे, बराबर शेड्यूल में चलती रही चीज़ें उनके, ये सबसे अच्छा डेवलपमेंट होगा चिल्ड्रन का। आजकल मैं देखता हूँ कि बच्चों के हाथ में मोबाइल होते हैं और बच्चे मोबाइल खेलते बैठते हैं और कुछ ना कुछ वहाँ पे गलत आ, अपना टाइम वेस्ट करते रहते तो ये सब चीज़ें अभी नहीं होनी चाहिए। तो आर्टिकल 45 जो इसमें ये दिया हुआ है, आर्टिकल 45 के बारे में आपको एक और चीज़ मैं बता देता हूँ। आर्टिकल 45 जो है उसमें उसको सब्सटीट्यूट किया गया था, पहले ये चीज़ नहीं थी तो वहाँ कुछ और था, उसके जगह 86 अमेंडमेंट एक्ट से ये डाला गया कि हम ये कह रहे हैं कि 6 से 14 साल के बच्चों को फ्री में एजुकेशन दो, कंपलसरी एजुकेशन दो। इसका मतलब ये नहीं कि राज्य 6 से छोटे जो बच्चे हैं, 6 ईयर से जो कम है जिसका एज 6 ईयर से, उन लोगों को कुछ ना दे, उनको भी देना होगा अगर चाहे तो। ये चीज़ 45 में कही गई है। तो 45 और 21 ए, एक 6 से 14 साल के लिए और एक 6 साल से नीचे के बच्चों के लिए। सो ये दो चीज़ें यहाँ पे कवर की जाती है। उसके बाद और कोई आपके सवाल जिसका आप आंसर चाहते हैं? सो शिवम जी आपको क्लियर हो चुका है? ओके, और आपके सवाल या फिर मैं अभी रोक दूं Session? सो I hope आपको पता चल चुका है ये जस्टिशिएबल इन नेचर है, ये भी आपको पता चल चुका है। और ओके शिवम जी, इरशाद अली जी बहुत बहुत स्वागत है आपका। तो जो लोगों का ये अभी देख के नहीं हुआ है ये Session, वो लोगों को ये Session अपलोड हो जाएगा मेरे ही चैनल पे, वहाँ पे आप लोग देख लीजिएगा और इसको कवर कर लीजिएगा। तो आज के आज जाके DPSP पढ़ लीजिए, और भी कुछ डाउट रहे तो हम कवर कर लेंगे। तो अगला जो मेरा Session है ये कब होगा, तो इंस्टाग्राम पे, टेलीग्राम पे, यूट्यूब पे या फिर आपका फेसबुक पे आपको ये अपडेट मिल जाएंगे। टाइम यही होगा 5 बजे, सिर्फ इतना बताना है कि कल होगा या नहीं। सो आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया। दिलीप कुमार जी आपका बहुत बहुत स्वागत है यहाँ पे। सो आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया कि आप यहाँ आए और आपने आ, मेरी चीज़ें सुनी। सो इसी तरह हम मिलते रहेंगे फिर से एक बार। सो अपना ख्याल रखें, घर में ही रहे, क्वारंटीन रहे। मैं कुछ ना कुछ आपके क्वारंटीन के चीज़ों के लिए करना चाहता हूँ ताकि आप घर में बने रहें, इसीलिए मैं ये सब चीज़ें कर रहा हूँ। तो इसका आप लोग रिस्पेक्ट कीजिए, ये चीज़ों जो आपको मिल रही है, और आप घर पे रहिए। जब बहुत ज़्यादा ज़रूरत पड़े तभी आप घर से बाहर निकले। आ, उसके साथ साथ सुचिस्मिता पात्रा जी आपका बहुत बहुत स्वागत है। आ, और पद्मजा जी आपका भी बहुत बहुत स्वागत है। Irshad Ali ji sir history class का टाइम, हिस्ट्री क्लास जो होता है उसका टाइमिंग, वो उसके तो रोज़ मेरे वीडियोस अपलोड हो ही रहे हैं। आज भी वीडियो अपलोड हो चुका है, आप देखिएगा, उसको मैंने आज प्रीमियर नहीं बनाया बट वीडियो अपलोड हो चुका है। ओके, सो इरशाद अली जी वहाँ वीडियो अपलोड हो चुका है। अलविशा पटवर्धन जी मेरे ख्याल से आप लोग, आप ये लोग, आप सभी लोग आप ये वीडियोज़ देख चुके हैं। ओके, सो उसके साथ साथ हम मिलते हैं। और गीतेश खेतन जी आपका भी बहुत बहुत स्वागत है। Binita Biswas thank you, thank you so much Binita Biswas ji आपका भी ओके thank you जो आपने कहा stay safe and stay healthy. जी हाँ, आप भी, आपको भी मेरे तरफ से यही सब चीज़ें। उसके साथ साथ सर नोटिफिकेशन नहीं आया आज, हाँ क्योंकि आज प्रीमियर नहीं था तो नोटिफिकेशन नहीं आ पाया, बट आज मेरे चैनल पे जाके चेक कर लीजिए और उसको आप सॉल्व कर लीजिए। ओके प्रकाश जायसवाल सर, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। तुषार इलामकर जी बहुत बहुत शुक्रिया सर। तुषार सर, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। सो हम मिलेंगे कल और हम आ, कल या फिर जब भी रहेगा, जहाँ तक हम कल ही आएँगे और कल का जो टॉपिक होगा वो आपको यहाँ पे मिल जाएगा। See you soon and take care guys.